नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. मंगलवार की रात एक बजकर तीस मिनट पर ग्रहण लगने वाला है, chandra_grahan। इस बार का chandra_grahan ब्लड मून है। और दोस्तों, पूरे दो घंटा उनसठ मिनट तक रहेगा ये ग्रहण। सुबह चार बजकर तीस मिनट पर समाप्त होगा और सत्रह जुलाई को ही सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है, संक्रांति भी है, तो ये दिन अपने आप में अद्भुत हो जाता है। तो ग्रहों के राजा जो सूर्य हैं वो कर्क राशि में मिथुन राशि से आ जाएंगे और guru_purnima भी है और chandra_grahan पड़ रहा है। इतने सारे संयोग सूर्य, अग्नि तत्व और लाल वर्ण वाले ग्रह के साथ पूर्व दिशा का स्वामी भी है। तो इस दिन सुबह चार बजकर तेईस मिनट पर मिथुन राशि से कर्क राशि में सूर्यदेव आ जाएंगे और सत्रह अगस्त दिन शनिवार को बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक इसी राशि में रहेंगे। तो ये जो परिवर्तन है ये अपने आप में अद्भुत होने वाला है और पांच राशियां ऐसी है जिनकी किस्मत बनाने वाले हैं इस राशि परिवर्तन के साथ। तो वो लकी राशि कौन-कौन सी है ये भी जानते हैं। तो चलिए हम विस्तार से सब राशि के बारे में बतलाएंगे। मेष राशि वालों, सूर्य आपकी राशि से चौथे भाव में है और यहाँ पर आपके राशि के स्वामी मंगल जो नीच के हो गए हैं केंद्र में और नीच भंग राजयोग बना हुआ है। सूर्य और बुध भी आ चुके हैं, बुध पहले से हैं, सूर्य आ चुके हैं। तो यहाँ पर सुख साधन में वृद्धि होगी, संतान का सुख मिलेगा, नई गाड़ी बंगलो वगैरह आप ले सकते हैं, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, सरकारी नौकरी अगर आप करते हैं तो लाभ होगा, अगर जॉब की तैयारी में है तो प्राप्त होती भी दिखती है। आपके जीवन में कोई ऐसा शख्स आ सकता है जिसके कारण आपका भाग्योदय होता हुआ दिख रहा है। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों, आपकी राशि से तीसरे भाव में जब सूर्यदेव आएंगे तब डेली इनकम में बढ़ोतरी होगी, आपका नाम फेम सब कुछ बढ़ता चला जाएगा और साथ ही आप जो उच्चाधिकारी लोग हैं उनसे मेलजोल बनाए रखिए ताकि आपको इसके फायदे बेनिफिट मिलते रहें। वैसे आपकी माँ आपके लिए भाग्यशाली साबित हो सकती हैं, माँ आपकी सास होंगी, तो इस समय ये चीज़ें अच्छी हैं और जीवन साथी भी आपके लिए भाग्योन्नति में आपका साथ देगा। बात करते हैं मिथुन राशि की। आपकी राशि से दूसरे भाव में जब सूर्यदेव आएंगे तब सरकार से लाभ होगा, सरकारी क्षेत्र में लाभ होगा। धन के मामलों में इस समय आप बहुत ही ज़्यादा मजबूत स्थिति में रहेंगे, लेकिन वाद विवाद से बचिएगा, बिना मतलब के कहीं भी वाद विवाद ना करें। और इस समय अगर आप चाहें तो अपना घर, अपना मकान ले सकते हैं और जीवन साथी के स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा। कर्क राशि वालों, नीच का मंगल नीच भंग राजयोग बना रहा है और मंगल के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि मालामाल कर देगी आपको। दोस्तों, यहाँ पर सूर्यदेव लग्न में आकर केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बना रहे हैं। थोड़ी सी मानसिक तनाव तो दिखती है, सावधान रहे, खुद का ख्याल रखें, लेकिन।
यहाँ पर दुर्घटना योग भी हैं, ख्याल रखिएगा खुद का। और आपके जीवन साथी थोड़ी सी आपके मन मुताबिक नहीं चलती या चलते दिख रहे हैं, पारिवारिक जीवन थोड़ी सी इधर उधर होती दिखती है, तो संभाल के रहिएगा। बात करते हैं सिंह राशि की। बारहवें भाव में सूर्य जब आते हैं तो खर्चे बढ़ा देते हैं। वैसे विद्यार्थियों के लिए अच्छा है, जितना मेहनत करेंगे उससे कहीं ज़्यादा आपको सफलता मिलेगी। और स्वास्थ्य पर भी ध्यान दीजिएगा। वैसे व्यवसायियों के लिए यह समय शुभ है, आप चाहें तो व्यवसाय का विस्तार कर सकते हैं। भगवान सूर्य को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें नित्य प्रातः। कन्या राशि वालों, सूर्य जब ग्यारहवें भाव में आएंगे तब अगर आप विदेश जाने की सोच रहे हैं, विदेश में जॉब करने की सोच रहे हैं, विदेश में व्यवसाय करने की सोच रहे हैं, तो ये दूर देश से लाभ देता हुआ दिखता है, यानी धन लाभ भी होगा और जॉब व्यवसाय में भी तरक्की होगा। लेकिन सबसे बनाकर रखिएगा, रिश्ते मत किसी से बिगाड़िएगा, वरना हानि भी हो सकती है। और साथ ही साथ आपका जो जितना ज़्यादा आप खुश मिजाज रहेंगे, जितना ज़्यादा सबसे मेल जोल बना कर रखेंगे, उतना ज़्यादा लाभ और धन भी मिलेगा। वैसे विरोधी इस समय कुछ खास आपका बिगाड़ते हुए नहीं दिखते हैं। बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि वालों, सूर्य का राशि परिवर्तन दसवें भाव में होगा, आपको धनवान बनाएगा। और मंगल का नीच भंग राजयोग भी बना हुआ है, धन भी आएगा, लाभ भी होगा, जीवन की परेशानियां कम होगी। लेकिन वैवाहिक जीवन में थोड़े संभल के रहें और कोई भी काम जल्दबाजी में मत कीजिएगा। संतान आपके लिए लकी साबित हो सकता है, आपको आपके परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, नीच भंग राजयोग बन रहा है जो मंगल बना रहा है। सूर्य आपकी राशि से नौवें भाव में है और आपका जीवन में बहुत कुछ परिवर्तन होगा। जैसे आपकी नौकरी में बदलाव हो सकता है, आप इस समय अपना घर वाहन ले सकते हैं, सरकारी नौकरी आपको मिल सकती है, तो प्रयास तेज कर दें। और धार्मिक मामलों में भी आपकी रुचि बढ़ेगी, यात्राएं भी होंगी। लेकिन अपनों से बड़ों का सलाह लेकर ही कोई काम कीजिएगा, तभी आपको ज़्यादा बेनिफिट होंगे। लग्न का गुरु मंगल सूर्य बुध एक साथ बैठकर लाभ करवा रहे हैं। मेहनत जरूर करें और मेहनत का पूरा बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। इस मौका का फायदा उठाएं। धनु राशि, सूर्य की आपकी राशि से आठवें भाव में गोचर करेंगे। स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा और कहीं भी अगर धन निवेश करने की सोच रहे हैं तो दो बार अच्छी तरह से सोच लें, कागज़ अच्छे से पढ़ लें और किसी पर भी पैसों के मामले में आप डिपेंड ना करें या फिर विश्वास ना करें, वरना यहाँ पर हानि होती दिखती है। वैसे आप अपनी मेहनत के बल पे जग जीत सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों, सूर्य सप्तम भाव में जब आएंगे तब आपके क्रोध को बढ़ा सकते हैं। जीवन साथी से तालमेल बिगड़ सकता है। साथ ही Chandra_grahan भी लग रहा है आपकी राशि में, तो थोड़ी परेशानी होती दिखती है। ओम केंग केतवे नमः इस मंत्र का जप ग्रहण के समय जरूर कीजिएगा। हनुमान चालीसा पढ़िएगा, आपके लिए शुभ रहेगा। कुंभ राशि, आपके छठे भाव में जब सूर्य आएंगे तब सरकारी नौकरी की प्राप्ति के योग बनाएंगे और साथ ही साथ अगर आप जॉब करते हैं तो यहाँ पर आपको सफलताएं भी मिलेंगी। वैसे पारिवारिक जीवन ठीक है, पर जीवन साथी से थोड़ी बहुत इधर उधर अनबन जैसी समस्या हो सकती है। वैसे आपको अपनों का सहयोग मिलता दिखता है, भाई बहनों का सपोर्ट मिलेगा, पर पेट का ख्याल भी रखिएगा क्योंकि पेट की समस्या थोड़ी परेशान कर सकती है। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, पांचवें भाव का सूर्य आपको जीवन साथी से आपके जो संबंध हैं वो और बेहतर होंगे, मान सम्मान रुतबा बढ़ेगा, लेकिन संतान को लेकर थोड़ी चिंता दिखती है। वैसे आपके लिए शुभ है क्योंकि बृहस्पति भाग्य स्थान पर बैठकर जो आपके राशि के स्वामी हैं आपका भाग्योदय करेंगे और अच्छे से और अच्छा रिजल्ट देंगे, लाभ भी होंगे, आप आगे बढ़ते चले जाएंगे। नौकरी व्यवसाय में काम का दबाव रहेगा, लेकिन फिर भी तरक्की ही करते चले जाएंगे। नित्य प्रातः भगवान सूर्य को एक लोटा जल, उसमें एक चुटकी रोली डाल के जरूर अर्पित करें और लोटे के किनारे में जो रोली लगा हुआ रह जाता है उसको लेकर खुद के माथे पर तिलक कराएं, आ, लगाएं, आपके लिए शुभ रहेगा। हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो से लाभ हो, वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव। फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ।